हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। प्रभु का धन्यवाद हो। परमेश्वर ने एक और मौका परमेश्वर ने ANHOP को दिया कि हम बाइबल का अध्ययन या बाइबल स्टडी जो थोड़ा समय से हमने ब्रेक लिया था क्योंकि काफ़ी सारी बातों के लिए हम लोग प्रार्थना कर रहे थे और कई सारी बातों के कारण हमने थोड़ा सा एक ब्रेक लिया था और फिर दोबारा पवित्र आत्मा ने आरंभ करने के लिए एक बाइबल स्टडी का एक नया सीरीज़ आरंभ करने के लिए परमेश्वर ने ये जो अवसर दिया है उसके लिए मैं परमेश्वर का बहुत धन्यवाद करती हूँ। आ, हमने पिछली बार रोमियो के आ, पत्री से हमने सब सीखा और बहुत सारी बातें हमने सीखा और काफ़ी लंबा बाइबल स्टडी हमारे लिए रहा, बहुत ही आशीषित रहा। आमीन, हालेलुया। और रोमियो की पत्री बहुत ही एक कठिन किताब है, लेकिन उसको हमारे पासबान जी ने बहुत ही आ, मतलब सामर्थी और सुंदर रीति से उसको जो है उन्होंने सिखाया, उसके लिए उनके लिए भी हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। आमीन, हालेलुया। तो इस बार जो हमने जो स्टडी जो आरंभ किया है ये आ, एक शॉर्ट स्टडी होगा, बहुत लंबा नहीं होगा, आ, ताकि आपका भी इंटरेस्ट बना रहे। आ, कहीं आप ये ना सोचो ये कब ख़त्म होगा करके, ये सवाल आने से पहले ये ख़त्म हो जाएगा। तो हो सकता है कि ये आ, अगस्त के महीने के अंदर अंदर ही ये ख़त्म हो जाए, एक डेढ़ महीने का ही ये इस पर्टिकुलर टॉपिक पे रहेगा। और परमेश्वर ने चाहा तो अगला टॉपिक जो भी पवित्र आत्मा अगुवाई देगा प्रभु के दास को या मुझे, हम उसमें आगे बढ़ेंगे। हालेलुया। तो सबसे पहले आप सबके प्रति मैं आभारी हूँ कि आप लोग सब आज बाइबल स्टडी में आए हैं। So thank you so much. बहुत अच्छा लग रहा है कि आ, कि इतने लोग हैं और, और भी कई लोग आना है। कई लोग अपने काम के जगहों से डायरेक्ट आएंगे, आ, कई लोगों ने वादा किया है, आ, और मैंने उन और कई लोग जूम में भी जुड़े हैं। अभी कितने लोग हैं? तो कई लोग काम से और कई हमारे बुजुर्ग भी नहीं आ पाते हैं, वो लोग सब, हाँ, तेरह लोग अभी जुड़े हुए हैं। तो जो यहाँ पर भी उपस्थित हैं और जो अपने काम से और कुछ बुजुर्ग लोग जो अपने घरों से भी जुड़े हैं, आप सभी का इस नए सीरीज में आपका स्वागत है। क्यों ना एक ताली बजाकर हम परमेश्वर को भी और एक दूसरे को चेहरे को भी देखकर हम स्वागत करें। Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. पड़ोसी को बोल सकते हैं कि आप हर हफ्ता मेरे बगल में दिखना चाहिए। <laughs> Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, amen, amen, amen. Hallelujah, praise God. Okay, so are we ready with the PowerPoint? Okay. So इस बार का जो बाइबल स्टडी का जो टॉपिक जो है वो आपको अभी दिख जाएगा। उसको पढ़ने में आ, हो सकता है इनिशियली थोड़ा सा दिक्कत हो, आ, लेकिन उसको हम या यस सब मिलकर उसको हिंदी या अंग्रेजी में जरा पढ़ सकते हैं। पवित्र आत्मा का सिद्धांत, या अंग्रेजी में बोलेंगे तो the doctrine of the Holy Spirit. और उसको एक नाम दिया जाता है, वो नाम वही मैं कह रही थी, पढ़ने में थोड़ा दिक्कत होगा, Pneumatology. Pneumatology है, सब मिलकर बोलेंगे, कोई नहीं, इंग्लिश नहीं भी आते तो भी मिलकर बोलेंगे, क्योंकि वैसे भी अंग्रेजी नहीं है। क्या है? Pneumatology, Pneumatology. ओके, तो ये जो Pneumatology जो शब्द है, ये दो यूनानी शब्दों से बना हुआ है। ये जो है यूनानी शब्द है, ठीक है, आ, दो यूनानी शब्दों से बना हुआ है। लिख सकते हैं आप लोग, ग्रीक, अंग्रेजी में लिखने वाले ग्रीक लिख सकते हैं। दो शब्द, यानी एक न्यूमा, सब जोर से बोलेंगे न्यूमा, ठीक है, क्योंकि जो लिख नहीं सकते बोलेंगे तो आपका मन में रह जाएगा। एक और बार बोलेंगे न्यूमा। हम्म, न्यूमा का मतलब है विंड, ब्रेथ या स्पिरिट। इसको हिंदी में बोलेंगे तो हवा या श्वास या आत्मा, ठीक है। क्या क्या है न्यूमा का मतलब? हवा, श्वास या आत्मा, उसका मतलब, न्यूमा का मतलब जो है। और Pneumatology है तो न्यूमा ही बोला है तो ओके। अगला शब्द जो यूनानी शब्द जो इसमें जुड़ा है वो है लोगोस। क्या है? लोगोस से हम सब परिचित हैं, है ना। लोगोस मतलब क्या है, किसको मालूम है? लोगोस किसको बोलते हैं? हाँ बोलो। वर्ड को, वचन को बोलते हैं, वचन को बोलते हैं लोगोस। यानी यानी या लोगोस का मतलब है वचन, ओके, वचन। या उसके और भी शब्द हैं, लेकिन हम बहुत ही टारगेटेड हमारा स्टडी रहेगा, हम बहुत सारी चीज़ें नहीं सीखेंगे, जो हमारे लिए लाभदायक है केवल हम वही शिक्षा इस बार में हम लेंगे। ओके, सो दोनों को मिलाकर Pneumatology, यानी जो पवित्र आत्मा के बारे में जो डॉक्ट्रिन जो बाइबल में दिया गया है उसका study, the study of the Holy Spirit, यानी पवित्र आत्मा का अध्ययन को हम बोलेंगे Pneumatology. ओके, पवित्र आत्मा का स्टडी, ओके, के बारे में अध्ययन करने जा रहे हैं। तो कुछ कुछ चीज़ें मैं स्किप करूंगी जो बाद में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दूंगी, लेकिन आज का स्टडी में आ, जाने से पहले आ, आज सुबह जब मैं अपने एक प्रेयर पार्टनर के साथ प्रार्थना कर रही थी तो ऐसे पवित्र आत्मा ने प्रार्थना करवाया जिसके बारे में हम सीखने जा रहे हैं, और वो आज मैं यहाँ पर भविष्यात्मक रूप में बोलना चाहती हूँ। और वो यह कि हम इस स्टडी में सबसे पहले हम क्या प्राप्त करेंगे? ज्ञान प्राप्त करेंगे। क्या क्या प्राप्त करेंगे? ज्ञान, नॉलेज, नॉलेज प्राप्त करेंगे। लेकिन ये नॉलेज तक नहीं सीमित रहेगा। आमेन, आमेन, हालेलुया। ये प्रकाशन में बदलने जा रहा है। आमेन। ये रेवलेशन में बदलने जा रहा है। ये नॉलेज रेवलेशन में बदलेगा, तभी हमारे जीवन में वो कार्य करेगा। इधर रहने से कार्य नहीं होगा, लेकिन ये यहाँ से उतरकर हमारे हृदय में प्रकाशन के रूप में ये उतरेगा। आमेन। जो उतर जाते हैं वो आमेन बोलेंगे। हालेलुया, आमेन, आमेन। और ये वहां तक भी सीमित नहीं रहेगा, ये प्रकाशन हमारा अनुभव बन जाएगा। हालेलुया, आमेन। This revelation is going to become our experience, our reality. ये तीन शब्द आज प्रार्थना के समय जो मेरी प्रार्थना पार्टनर है वो यहाँ बैठी है, उसको मालूम है, ये उस टाइम पवित्र आत्मा ने दिया। तो मैं विश्वास करती हूँ यही परमेश्वर हमारे जीवन में एनहॉप में करने जा रहा है। आमेन। ये ज्ञान प्रकाशन में बदलेगा, प्रकाशन हमारा अनुभव बन जाएगा, हमारा एक्सपीरियंस बन जाएगा, रियलिटी, सच्चाई बदल में बदल जाएगी। हालेलुया, हालेलुया। ओके, कुछ कुछ चीज़ें जो नहीं लिखा होगा वो भी मैं बोलने जा रही हूँ, तो आप लोग उसका नोट्स ले सकते हैं। आ, सबसे पहले पवित्र आत्मा है ना, बाइबल में उसका मेंशन या उसका, उसके बारे में कहाँ लिखा गया, किसी को बिना बाइबल खोले थोड़ा सा आइडिया है? सबसे पहले पवित्र आत्मा का, हाँ, उत्पत्ति में कहाँ पर, कौन सा अध्याय? पहला अध्याय में दूसरा वचन। पहला वचन क्या? आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी बनाया, और ऐसे लिखा है the spirit of God was hovering over the waters, यानी पानी के ऊपर परमेश्वर की आत्मा क्या कर रही थी? मंडरा रही थी। हालेलुया। तो बाइबल का शुरुआत में ही हम क्या देखते हैं, किसको देखते हैं? पवित्र आत्मा को और उसके कार्य को हम देखते हैं। आमेन। दूसरे ही वचन में, आमेन। तो पवित्र आत्मा शुरू से है, ऐसा नहीं है पवित्र आत्मा नए नियम में आया है। ओके, अचानक से परमेश्वर ने उसकी उत्पत्ति कर दी, सृष्टि कर दी कि यीशु मसीह ने कहा चलो मैं जा रहा हूं, उनके साथ तो कोई रहना चाहिए, तो चलो पवित्र आत्मा को बनाया जाए। नहीं, पवित्र आत्मा शुरू से ही है, आदि से ही है। आमेन, हालेलुया। हमारा परमेश्वर कैसा परमेश्वर है? है क्या? हाँ, क्या है? सब जोर से बोलेंगे, त्रिएक परमेश्वर। आमेन। त्रि एक परमेश्वर, triune God. Our God is a triune God. उसमें कौन कौन है?
पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा। हमारा परमेश्वर तीन परमेश्वर नहीं है, ठीक है, लेकिन हमारा परमेश्वर एक ही है, लेकिन उनमें क्या है, वो तीन इटर्नल एंड को इक्वल पर्सन्स है, यानी तीन शाश्वत और समान व्यक्ति है, बराबर व्यक्ति है। हमारे परमेश्वर में या त्रिएक परमेश्वर ने, परमेश्वर में तीन व्यक्तित्व है या तीन व्यक्ति हैं, और वो तीनों क्या है, शाश्वत यानी अनंत या इटर्नल है। आमीन, आमीन। कोई पहले आया कोई बाद में आया ऐसा नहीं है, तीनों एक ही साथ शुरू से लेकर, और शुरुआत तो कोई है भी नहीं एक्चुअली, हमारे समझ के लिए हम बोलते हैं शुरू और अंत, लेकिन परमेश्वर के लिए ना कोई शुरुआत है ना कोई अंत है। आमीन, ओके। और ये तीनों जो है तत्व में एक ही है, अस्तित्व में है, सब में क्या है, एक ही है। आमीन, हालेलुया। अंग्रेजी में ऐसे लिखा है, they are same in substance. आमीन, सब्सटेंस इंग्लिश में नोट्स लिखने वाले लिख सकते हैं। ओके, तो त्रिएक परमेश्वर हमारा परमेश्वर है, और उसमें तीसरा जो व्यक्ति है वो कौन है? पवित्र आत्मा। आमीन, हालेलुया। ओके, सो, आ, कुछ गलत धारणाएं भी हैं पवित्र आत्मा को लेकर, जो सब कुछ मैं यहाँ पर एड्रेस नहीं करूंगी, जैसे मैंने कहा जो हमारे लिए लाभदायक है हम वही सीखेंगे। लेकिन एक चीज मैं बोलना चाहूंगी, ज्यादातर जो हम, हम में से जो एक समझ है वो है कि पवित्र आत्मा एक शक्ति है। पवित्र आत्मा क्या है? एक शक्ति। नहीं, पवित्र आत्मा के अंदर शक्ति है। पवित्र आत्मा शक्ति सामर्थ प्रदान करता है। जब हम पवित्र आत्मा पाते हैं तो हम सामर्थ्य शक्ति को पाते हैं, लेकिन पवित्र आत्मा एक, एक केवल एक शक्ति नहीं है, पवित्र आत्मा एक व्यक्ति है। सब जोर से बोलेंगे, पवित्र आत्मा एक व्यक्ति है। आमीन, हालेलुया, आमीन, आमीन, hallelujah. Okay, okay, so The Holy Spirit is a Christian understanding of the nature of God as three distinct persons in one divine essence. इस सबका हिंदी भी परिभाषित करना बड़ा मुश्किल हो रहा था, लेकिन जो अंग्रेजी में समझ सकते हैं, जो जरूरी है वो सब मैं परिभाषण मैंने किया है। ओके, तो आ, उतना मैं बोल के आगे मैं बढ़ूंगी। ओके, और एक क्लैरिटी भी मैं दे देती हूँ कि पुराने नियम में जो पुराना बाइबल पढ़ते हैं वो बहुत ही कम लोग पढ़ते होंगे, लेकिन फिर भी एक क्लैरिटी देती थी। उन वहाँ पर पुराने नियम में ओल्ड टेस्टमेंट में होली गोस्ट, पुराने इंग्लिश बाइबल्स में होली गोस्ट शब्द इस्तेमाल किया गया, ठीक है। तो होली गोस्ट और Holy Spirit एक ही है। वो पुराना इंग्लिश है, पुराना अंग्रेजी है, इसलिए होली गोस्ट, लेकिन आजकल के बाइबल में घोस्ट जो है वर्ड नहीं इस्तेमाल किया जाता है, स्पिरिट इस्तेमाल किया जाता है। ओके, तो अगर किसी को कोई मन में अंग्रेजी बाइबल पढ़ने वाले शब्द कोई कंफ्यूजन है तो उसको मैं केवल क्लियर करना चाह रही हूँ। ओके ओके, सो और एक और सवाल, पवित्र आत्मा बाइबल के, आज मैं जब उसके बारे में अध्ययन कर रही थी, मुझे पवित्र आत्मा पहले अध्याय में भी है बाइबल का और आखिरी अध्याय में भी है। आमीन, हालेलुया। किसी को वचन ध्यान है? आखिरी अध्याय में भी पवित्र आत्मा को हम पाते हैं। ओके, हैं? हाँ, एग्जैक्टली, या the spirit and the bride say come. वो वचन अगर डाल सकते तो अच्छा है, रेवलेशन, क्योंकि आदि पहला वाला वचन तो हम सब जानते हैं इसलिए नहीं डाला। बाईस का सत्रह, प्रकाशित वाक्य बाईस का सत्रह। ओके, रेवलेशन इधर है, अच्छा हाँ वहां दिखता नहीं है ना मुझे, कोई पढ़ लो, जो भी वचन डाला कोई भी पढ़ सकते हैं।
आत्मा और दुल्हन दोनों कहती हैं,
हाँ हाँ, आत्मा और पवित्र आत्मा दोनों कहती, एक मिनट है, आत्मा और दुल्हन दोनों कहती हैं आ, और सुनने वाला भी कहे कि आ, और जो प्यासा है वह आए, और जो कोई चाहे वो जीवन का जल सेत मेत ले। हालेलुया। बस एक इंफॉर्मेशन दे रही थी कि पवित्र आत्मा पहला अध्याय में भी है, आखिरी अध्याय में भी है। हालेलुया। तो पवित्र आत्मा का अस्तित्व कभी खत्म नहीं होगा। जैसे ये मत सोचना कि कलीसिया उठा लिया जाएगा तो पवित्र आत्मा का काम खत्म, नहीं। पवित्र आत्मा जैसे मैंने कहा त्रिएक परमेश्वर में एक व्यक्ति है, तो वो कभी भी क्या होगा, खत्म नहीं होगा, उसका काम खत्म नहीं होगा। वो भी परमेश्वर है तो वो परमेश्वर ही रहेगा, उसका काम आगे क्या होगा वो तो पवित्र आत्मा ही जाने, पिता जाने और पुत्र जाने। ओके ओके, तो इतना एक शॉर्ट मैंने एक Introduction आपको दिया है। अच्छा, ये स्टडी ज़्यादातर ये जो स्टडी मैं जो आपके सामने, जो मैं आपके सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ, ये डॉक्टर एच एल विल्मिंगटन से लिया गया। बस उनको क्रेडिट देना बहुत ज़रूरी है, ये सारा स्टडी मेरा नहीं है, ज़्यादातर एक्सेप्ट थोड़ा-थोड़ा भाग ही जो मैंने खुद का इधर-उधर से लिया है, लेकिन ज़्यादातर जो है स्टडी पूरा I would say like ninety percentage probably अभी आज का स्टडी, आने वाले दिनों में और भी बहुत कुछ मैं जोड़ूंगी इधर-उधर से, लेकिन एच एल विल्मिंगटन डॉक्टर उन, उन डॉक्टर उनका किताब से लिया गया है। ओके, सो एक वचन हम पढ़ेंगे, यूहन्ना चौदह का छब्बीस, जॉन फोर्टीन ट्वेंटी सिक्स। जल्दी जल्दी कुछ वचन उठा के जो पढ़ सकते हैं जरा पढ़ दें।
परंतु सहायक अर्थात पवित्र आत्मा, जिसे पिता मेरे पास से मेरे नाम से भेजेगा, वह तुम सब वा-, तुम्हें सब बातें सिखाएगा और जो कुछ मैंने तुमसे कहा वह सब तुम्हें स्मरण कराएगा।
हम्म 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 हम्म, ठीक है, मैंने इसलिए सिर्फ वो पढ़ा ये बताने के लिए कि पवित्र आत्मा को कौन देता है, वो पिता से प्रोसीड करता है, या पिता से वो जो है वो हमारी तरफ भेजा गया है, आता है। हालेलुया, आमेन, आमेन। ओके, सो ये बस एक आपको एक समझ देने के लिए है जो मैंने उस वचन को पढ़ा था। और एक और चीज़, अ, मैं आपको आपका ज्ञान, आपका समझ के लिए मैं देना चाहती हूँ, इसके बारे में और भी बाद में दिया जाएगा। पुराने नियम में पवित्र आत्मा को जैसे जो शब्द इस्तेमाल किया, किया गया वो है रुआख, ठीक है। आ, ये बा, अगले बार मैं उसका स्लाइड डाल दूंगी, R U A C H, रुआख है, मैं सही से बोल रही हूँ या नहीं मुझे नहीं पता क्योंकि ये इब्रानी शब्द है, रुआख, ओके, आ, या रुआ, याद है हम कुछ गीत गाते हैं जिसमें रुआ रुआ हम गाते हैं, रुआ, तो उर्दू में भी रूह रूह जैसे है ना वो है, तो रुआ, आ, तो वो शब्द इस्तेमाल किया पुराने नियम में। और ये मैंने गिना नहीं है लेकिन स्टडी में जहाँ से मैंने कहीं और से लिया है, ये 86 टाइम्स, यानी कितना बोलते हैं 86 को, 86 बार पुराने नियम में ये शब्द इस्तेमाल किया गया। हो सकता है ज्यादा कम भी हो क्योंकि अलग-अलग लोग अलग-अलग नंबर देते हैं, लेकिन तकरीबन हम सेंगे, हम कहेंगे कि 86 बार, अ, रुआख, अ, जो शब्द है वो इस्तेमाल किया गया है। और ये पवित्र आत्मा जो है, अ, कितने किताबें पुराने नियम में? यस, थैंक यू, 39 यानी उनतीस, उन, उन, उनतालीस, ओके, 40 से एक कम है ना। इतने किताब पुराने नियम में जिसमें 27 किताबों में पवित्र आत्मा का मेंशन या पवित्र आत्मा का ये रुआ शब्द जो है वो पाया जाता है। हालेलुया, ओके। और हमने जो Pneumatology, न्यूमा जो शब्द है ये यूनानी का शब्द है। कौन सा शब्द है? यूनानी शब्द है, ठीक है। तो नए नियम में जो यूनानी भाषा में लिखा गया था, इसलिए वहां सारा जगह, ज्यादातर जगह जो है, ऑलमोस्ट ऑल, सारे जगह में न्यूमा है, अ, अ, क्या है, न्यूमा, न्यूमा शब्द इस्तेमाल किया गया है, न्यूमा। तो क्योंकि पवित्र आत्मा का कार्य हम अधिकतर और पुराने नियम से ज्यादा हम नए नियम में देखते हैं, इसलिए इसका नाम जो है न्यूमा, Pneumatology डाला गया है नए नियम में, आ, आ, जो है। और क्योंकि पवित्र आत्मा के कार्य यद्यपि शुरू से हो रहा है, लेकिन पवित्र आत्मा का वास विश्वासियों में नए नियम में हम देखते हैं, ओके। और उसके बारे में ज़्यादा जो है स्टडी हम नए नियम में देखते हैं, इसलिए Pneumatology हम उसको नाम दिया गया है, ओके। तो एक बार हम, अ, एक वचन और डालेंगे, प्रेरितों का काम 19 का 2, प्रेरितों का काम 19 का 2, 19:2।
उसने कहा, क्या तुमने विश्वास?
हम्म।
करते समय पवित्र आत्मा पाया।
हम्म
उन्होंने उससे कहा, हमने तो पवित्र आत्मा की चर्चा भी नहीं सुनी।
हम्म मतलब सोच के देखिए, एफएसी में एक मिशनरी ट्रिप में पौलुस कई सारे मिशनरी ट्रिप्स किए, खास करके I think three major missionary trips, no three major missionary trips जो है पौलुस ने किया। तो एक मिशनरी ट्रिप में जब वो एफएसी एफएसी नामक शहर में, जगह में जब वो गए और वहां के विश्वासी से ये सवाल किया, क्या तुमने, क्या लिखा है, हाँ, क्या तुमने विश्वास करते समय पवित्र आत्मा पाया? तो उन्होंने उससे क्या कहा कि कि हमने तो पवित्र आत्मा की चर्चा, हमने तो सुना भी नहीं है पवित्र आत्मा क्या है, कौन है। सोच के देखिए, सोच के देखिए। तो ये उत्तर पौलुस को बहुत शौक किया होगा, क्योंकि पवित्र आत्मा के द्वारा ही एक व्यक्ति बोलता है कि यीशु प्रभु है, है ना। वो वचन सब हम बाद में देखेंगे, बस मैं एक Introduction देके मैं जा रही हूं। तो आजकल के जमाने में भी ये संभव है क्या कि कई लोग पवित्र आत्मा को नहीं पहचानते, नहीं जानते, उसको जो जगह देना है वो अंगीकार नहीं करते हैं, है ना। इसलिए बहुत जरूरी है कि हम पवित्र आत्मा के बारे में शिक्षा हम अच्छे से प्राप्त करें, और इसके बारे में बहुत गलत शिक्षा भी जो है संसार में दिया जा रहा है। बड़े बड़े अच्छे अच्छे पासबान, अच्छे मतलब अच्छे खासे जो लोग हैं, गलत शिक्षा दे रहे हैं। इसलिए इस कलीसिया को पवित्र आत्मा के बारे में एक सही शिक्षा हम देना चाहते हैं, जो जो ज्यादातर कलीसिया विश्वास करती है। गिने चुने लोग हैं जो बिल्कुल भिन्न शिक्षा देते हैं। ओके, तो सोच के देखिए, पिता को और पुत्र को कितना ठेस पहुंचा होगा, दुख पहुंचा होगा कि हम तीन में से, जैसे मैंने कहा तीन व्यक्तित्व नहीं, तीन परमेश्वर नहीं है, लेकिन कि एक उन त्रित्व परमेश्वर में एक के बारे में पूरे एफेसी कलीसिया के विश्वासी सुना भी नहीं है, जानते भी नहीं है। ओके, लेकिन एनहॉप में ऐसा कोई भी नहीं होगा। हालेलुया, हालेलुया। तो पवित्र आत्मा का अस्तित्व कई बार जो है वो उन उसका उन, उनका मैं कहूँगी, हम भी हम रिस्पेक्ट देकर हम बात करेंगे, ठीक है। वो पवित्र आत्मा का जो है उनको क्या है, नज़रअंदाज किया जा है जाता है, या पवित्र आत्मा के सेवकाई को, मतलब पवित्र आत्मा के अस्तित्व को नज़रअंदाज किया किया जाता है और सेवकाई को भी गलत समझा जाता है, गलत समझाते हैं। Is misunderstood the ministry of the Holy Spirit and the existence of the Holy Spirit is ignored by many, है ना। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम नजरअंदाज नहीं करेंगे। आमेन, हालेलुया। क्योंकि वो हमारे साथ रहता है। आमेन। आज आप यहाँ पर बैठे हो, पवित्र आत्मा आपके अंदर है। हालेलुया।
हमारे बीच में है, वो कार्य कर रहा है, हमारे दिलों में वो कार्य कर रहा है। जैसे ये शिक्षा दी जाती है ताकि हम, हम प्रभु में क्या है, मजबूत हो जाए, पवित्र आत्मा के और करीब हम जाएं, उसके अस्तित्व को और हम रियलाइज करें, पहचाने। आमीन। और पवित्र आत्मा के संबंध में हम और क्या हो, गहरे हो जाएं। हालेलुया, हालेलुया। तो हम स्लाइड 2 जरा डालेंगे। Okay, one by one we can just put it. Okay, तो सबसे पहले ये मैंने जैसे कहा, हम बहुत क्रिस्प स्टडी है, बहुत शॉर्ट स्टडी होगा, तो हम बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे, जल्दी जल्दी से जाएंगे जो आपके लिए ज़रूरी है। और इस बीच में आपके मन में कोई भी सवाल उठता है आप लिख कर डालें, कोई भी अभी नहीं करेंगे, सब लोग सवाल लिख के डालेंगे, अपने डायरी में लिख के डालो। ये स्टडी खत्म जब होगा उसके बाद आप पूछ सकते हैं, क्योंकि जो चीज़ आगे आनी है अभी से आप बीच में बीच में घुसेड़ के पूछोगे तो क्या होगा, टाइम बर्बाद हो जाएगा, है ना। और फिर मेरे को जो आगे समझाना है वो अभी समझाना पड़ जाएगा। इसलिए पूरा स्टडी जब हो जाएगा, आप अपने सवालों का जब सवाल देख लिए, एक उसका जवाब नहीं मिला है, वो एक एक सवाल आप चिट में लिख के, एक दिन हम क्वेश्चन आंसर लेंगे, एक दिन नहीं तो दो दिन थे तो दो दिन लेंगे, ओके। तो लेकिन उस, उस दिन जो शिक्षा दी जा रही है उसमें अगर आपको समझ में नहीं आया तो उसमें से आप सवाल कर सकते हैं, ओके। लिख कर रखें, बीच में नहीं पूछेंगे, ओके। तो हम पवित्र आत्मा का के, आ, का personality of the Holy Spirit या पवित्र आत्मा का व्यक्तित्व के बारे में हम जो है सीखने जा रहे हैं, ओके। मैं भी जरा, अ, स्लाइड डाल लेती हूँ ताकि मुझे पीछे बार-बार देखना ना पड़े, okay. Okay, personality of the Holy Spirit. Okay, याद रखिएगा कि पवित्र आत्मा जैसे मैंने कहा एक व्यक्ति है। जितना पिता और पुत्र है ना एक व्यक्ति है, वैसे ही पवित्र आत्मा एक व्यक्ति है। And he possesses all sinless elements, है ना, कि पवित्र आत्मा के अंदर वो सारे तत्व हैं जो पाप रहित तत्व हैं, जो पिता के अंदर और जो पवित्र, जो, अ, पुत्र के अंदर भी हैं। Okay, involve, he possesses all sinless elements involve within a divine personality. एक दिव्य व्यक्तित्व के अंदर जो जो तत्व होने चाहिए पाप रहित, वो सब पवित्र आत्मा के अंदर है। जो पिता के अंदर है, जो पुत्र के अंदर है, वो पवित्र आत्मा के भी अंदर है। आमीन, हालेलुया। तभी तो हमें सहायक के रूप में दिया गया कि हमें कम नहीं दिया गया है ना, कि थोड़ा हम रखेंगे बस तुमको एक कुछ छोटी चीज दे देंगे। नहीं, ऐसा नहीं है। पवित्र आत्मा, फिर दोबारा कहती हूँ, परमेश्वर ही है, एक शक्ति नहीं है। पवित्र आत्मा एक व्यक्ति है। हालेलुया, हालेलुया। ओके, सो पवित्र आत्मा, सबसे पहले हम देखेंगे पवित्र आत्मा का पर्सनैलिटी या व्यक्तित्व के बारे में कि पवित्र आत्मा के अंदर क्या क्या है। ये पूरा एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं है, यानी ये, ये लिस्ट में सारी बातें नहीं है, लेकिन जो जरूरी है आपके लिए जानना वो सारी बातें हैं, ठीक है। तो पवित्र आत्मा, ही हैज अ माइंड सबसे पहले, ओके। पवित्र आत्मा को क्या है, ओके, अब आप पढ़ सकते हैं, पीछे देख के पढ़े। पवित्र आत्मा के पास क्या है? एक मन है, मन, माइंड, ये मन सोचने वाला है ना, इंटेलेक्ट यानी बुद्धि है, बुद्धि है परमेश्वर, अ, पवित्र आत्मा को समझ, वो सोचता है, समझता है, है ना। आ, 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 ओके, आप समझ गए? बुद्धि, मन, मन है, एक मनसा है। अगर हिंदी बाइबल में देखेंगे तो मनसा, आप लिख के ले लीजिए, उसके बाद ये बाइबल वचन पढ़ लीजिए, रोमी आठ का सत्ताईस, रोमी आठ का सत्ताईस। जो लिखने वाले लिख लो और जो, जो नहीं लिख रहे वो पढ़ सकते हैं। रोमी आठ का सत्ताईस।
और मनों को मनों का जांचने वाला जानता है आत्मा की मनसा क्या है।
हम्म। हाँ, आत्मा की मनसा क्या है जो दिलों को जाते हैं, यानी अब ये जो मनों को जांचने वाला जानता है, जो मनों को, जो या ही हु, ये जो शब्द है इसमें मैं स्टडी कर रही थी, कोई लोग कहता है ये पिता है, कोई कहता है ये पुत्र है। अब हमको उसके बारे में टेंशन नहीं करना, परमेश्वर जो दिलों को जांचता है, है ना, ओके। तो वो क्या जानता है कि पवित्र आत्मा की मनसा क्या है। मैं इसमें से यही पॉइंट निकाल रही हूं, मैं मतलब नहीं जो स्टडी में है, कि पवित्र आत्मा का एक मन है, एक मनसा है, ठीक है, सोचता है वो, ऐसा नहीं कि अपनी सोच नहीं है, ऐसा नहीं है, है? उनका अपना एक, अपना मतलब पिता और पुत्र से अलग नहीं है, मैंने मतलब पवित्र आत्मा का भी एक क्या है, मन है, मन है। एक्चुअली क्या सिंपल में बोलेंगे तो पवित्र आत्मा कौन है, क्या है भी सवाल गलत है। कभी भी हम पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा कोई चीज नहीं, चीज को बोलते हैं ना, क्या है, थिंग, व्हाट इज इट, ऐसा हम बोलते हैं ना, अंग्रेजी में बोलते हैं। लेकिन एक व्यक्ति को क्या बोलेंगे, हु इज इट हम बोलेंगे, है ना, हम ऐसा बोलेंगे। तो वैसे पवित्र आत्मा व्हाट इज इट नहीं, व्हाट इज Holy Spirit सवाल गलत है एक तरीके से देखा जाए। हु इज Holy Spirit, पवित्र आत्मा क्या है नहीं, पवित्र आत्मा कौन है, ठीक है। तो पवित्र आत्मा को क्या है, एक मन है। सब जोर से बोलेंगे, पवित्र आत्मा का एक मनसा है, बोलो, एक मनसा है, ठीक है। रोमी आठ का सत्ताईस से हम पढ़ते हैं, पवित्र आत्मा का एक मन है, ओके।
और यहाँ पर बस ये जो पूरा वचन, इसमें एक चीज़ है तो उसको देखकर ये अच्छा पॉइंट इधर है, इसलिए उसको मैं आपको साथ में शेयर करूंगी। ऐसा लिखा है कि पवित्र आत्मा की मनसा क्या है, क्योंकि वो पवित्र लोगों के लिए परमेश्वर की इच्छा के अनुसार विनती करता है। जब मैंने आज ये इसका स्टडी मैं कर रही थी, बाप रे इतने खजाना इसमें से मिला, मैं सोच रही थी यहीं पर रुक जाऊं, लेकिन मैं नहीं रुक सकती क्योंकि हमको आगे बढ़ना है। पवित्र आत्मा, ये बाद में भी लिया जाएगा, लेकिन अभी एक बार मैं मेंशन करके जा रही हूं कि पवित्र आत्मा हमारे लिए प्रार्थना करता है। हम्म, बाद में मेंशन किया जाएगा। मतलब एक विश्वासी है ना कि he enjoys the intercessory ministry of both the Son and the Holy Spirit. पवित्र आत्मा आ, आ, भी हमारे लिए प्रार्थना करते हैं और यीशु मसीह भी प्रार्थना करते हैं। रोमी में हम देखेंगे, बाद में उसको हम देखेंगे। रोमी में हम देखते हैं कि यीशु मसीह क्या करता है, हमारे लिए क्या कर रहा है, पिता के दाहिने हाथ पे बैठकर क्या कर रहा है, है? मध्यस्थता। क्या कर रहा है? इंटरसेशन। अंग्रेजी में बोलेंगे तो इंटरसेशन, मध्यस्थता कर रहा है पिता के दाहिने हाथ पे बैठकर। लेकिन पवित्र आत्मा ही, अ, अ, पुत्र ही नहीं, लेकिन पवित्र आत्मा भी हमारे लिए क्या करता है, प्रार्थना करता है, है ना। उसका गहराई में हम बाद में जाएंगे, अभी उसको हम छोड़, छोड़ देंगे। लेकिन इसमें से एक ही पॉइंट में निकालना चाह रही हूँ कि पवित्र आत्मा की एक मनसा है, पवित्र आत्मा का अपना मन है। ओके, दूसरा हम देखेंगे, he searches out the human mind, है ना, वो मानव मन की भी वो खोज करता है। ठीक है, अपना मन भी है, लेकिन आपका और मेरे मन को भी वो क्या करता है, खोजता है, जांचता है, परखता है, जानता है। तो ये मत सोचना कि मेरे मन में जो चल रहा है कोई नहीं जानता, कोई दुनिया में नहीं जानता होगा। आपका पति नहीं जानता, आपकी पत्नी नहीं जानती, आपके माँ-बाप नहीं जानते, आपके अगुए नहीं जानते, बच्चे नहीं जानते, लेकिन कौन जानता है? पवित्र आत्मा हमारे मन को क्या करता है, खोजता है। He searches, he searches the human mind. वो हमारे मन को, वचन को हम पढ़ेंगे। हाँ, आ, आ, पहला कोरिन्थी दो का दस।
परंतु परमेश्वर ने उनको अपनी आत्मा के द्वारा हम पर प्रकट किया, क्योंकि आत्मा सब बातें वरन परमेश्वर की गूढ़ी बातों को भी जांचता है।
हम्म, हम्म, हाँ, सब बातें, ठीक है, सब बातें, सब मिलकर बोलेंगे सब बातें। परमेश्वर सब बातों को, उसके बाद में भी लिखा हुआ कि वो परमेश्वर के बातों को भी, है ना, ऐसा लिखा हुआ है ना कि क्या है, क्योंकि आत्मा सब बातें वरन परमेश्वर की गूढ़ बातें भी जांचता है। He searches all things, yes, and the deep things of God. यानी वो सब बातों को वो जांचता है।
तो इससे हमें हमारे कान खड़े हो जाने चाहिए। आमेन, आमेन, कि वो हमारे मन को जांचता है। मनों को जांचने वाला परमेश्वर है हमारा, और पवित्र आत्मा जो हमारे अंदर रहता है, जो हमारे संग रहता है, जो हमारा मददगार है, वो क्या करता है? हमारे मन को जांचता है। अगर ये समझ हमारे अंदर होगा तो हम सोचने में भी क्या करेंगे? वी विल बी कॉशियस। यानी हम कुछ गलत सोचने से भी पहले क्या करेंगे? हम खबरदार हो जाएंगे। अच्छी बात है ना? खतरनाक लगता है, लेकिन ये हमें ही बचाता है। ये समझ हमें ही बचाएगा। हम मुंह से नहीं बोल रहे होंगे, लेकिन मन में सत्यानाश हो इसका। अभी मैं और आ, मल्लिका जब रास्ते में आ रहे थे तो हमने एक बात करी। हमारा पड़ोसी जो है, उनका काम है हमेशा, और वो सारा धुआं क्या आता है? हमारे घर में आता है। और मल्लिका के नहीं, मल्लिका के फ्लोर में ही है क्या, लेवल में या नहीं, मेरे वाले में, हाँ। <laughs> तो वो शायद धुआं ऊपर उड़ता है तो और ज़्यादा उसके वहां पर आता है। तो मेरे मन में कई बार आया, प्रभु, लेकिन सोचने से भी पहले मैंने कहा, क्योंकि हम इंसान है ना, मन में ऐसे आता है कि क्या प्रार्थना करूं इस आदमी के लिए, क्योंकि प्यार से बताया, समझाया है ना, रिक्वेस्ट किया, हाथ जोड़ के ऑलमोस्ट लिटरली मैंने व्हाट्सएप पे मैसेज किया, मैंने ये भी मैसेज भेजा, हम आप, मैं आपके लिए प्रार्थना कर सकती हूँ कि आपको इसमें से छुटकारा मिले, क्योंकि मेरे बाप को जो चेन स्मोकर था उन, उनको परमेश्वर ने, मेरे परमेश्वर ने छुड़ाया है करके ये भी मैंने टेक्स्ट करके डाला, लेकिन जवाब नहीं आया, क्योंकि क्यों आएगा, है ना। तो मन में आया कि मैं, क्योंकि देखो हम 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 परमेश्वर के लोग हैं, हमारी प्रार्थनाएं सामर्थ्य है, लेकिन कभी भी उनके नुकसान के लिए पवित्र आत्मा हमें प्रार्थना नहीं करवाएगा। तो मन ऐसे इतना सा उठा होगा, लेकिन उनके प्रभु उसका उद्धार हो, उसका उद्धार हो। अभी भी रास्ते में ये कहते उसका उद्धार हो जाएगा तो उसका बंद हो जाएगा, है ना। वो उस, उसकी आत्मा नाश, हम प्रभु ये यहां से ऐसा हम नहीं कर सकते प्रार्थना, लेकिन उसका उद्धार के लिए। तो मैं ये कह रही थी कि हमारे मन में भी जो विचार, मतलब हमको हमको ये ध्यान रखना है कि हमारा मन में भी किसी के लिए एक गलत ख्याल कि जो मेरा नुकसान करता है, जो मेरा विरोधी है, उसका क्या हो, सत्यानाश हो, ये सोच भी हमारे अंदर नहीं आनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हमारे मनों को पवित्र आत्मा क्या करता है, जांचता है। ओके, मैं मेरे मन में ऐसा आया कि हम एक एक चीज जब पढ़ेंगे, हम एक एक लाइन हम अपने लिए प्रार्थना करेंगे, क्योंकि ये सारा याद रखना हमको मुश्किल हो जाएगा और ये डायरी में शायद लिखा रह जाएगा, कई लोग उसमें वापस भी कभी नहीं जाएँगे। तो एक बार हम, क्योंकि यहाँ पर एक एक प्रार्थना हम करते हुए जाएँगे, क्यों ना पड़ोसी का हाथ पकड़कर हम प्रार्थना करेंगे कि प्रभु हमें ये स्मरण दिला हमेशा कि आप हमारे मनों को जांचते हैं। तो हम सोच समझ कर भी सोचें, हम हमारी सोच भी हम सोच के सोचें, है, सो, सो दस सोचने से भी पहले हम सोचें। पता नहीं मैं सही बोल रही हूँ नहीं, लेकिन मेरे अंदर जो ख्याल आ रहा है वो है, Lord help us to think before we think wrong also. हमारे शंथगरेगस्यारबा। लॉर्ड ये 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 हम इस होश में रहें, ये समझ में रहें प्रभु हमेशा कि आप हमारे मनों को जांचते हैं परमेश्वर, इसलिए कोई गलत सोच भी हम अनुमति ना दे हमारे मनों में। हालेलुया। ये जानकर कि कोई जाने ना जाने, लेकिन आप वो सोच को जानते हैं, आप जांचेंगे और प्रभु हमारे ऊपर कोई दंड ना आने पाए। धन्यवाद प्रभु, यीशु के नाम में, आमेन आमेन आमेन। अगला, पवित्र आत्मा के पास एक इच्छा शक्ति है। हो the Holy Spirit has a will. वचन पढ़ेंगे पहला कुरिन्थी बारह का ग्यारह, बारह का ग्यारह, पहला कुरिन्थी।
परंतु ये सब प्रभावशाली कार्य वही एक आत्मा करवाता है और जिसे जो चाहता है वह बांट देता है।
हम्म हम्म यहां पर स्पिरिचुअल गिफ्ट्स यानी आत्मिक वरदानों के बारे में लिखा गया है कि पवित्र आत्मा जैसा चाहता है वैसा वो अपने वरदानों को वो बांट बांटता है, विश्वासियों को वो बांटता है। क्योंकि देखो पूरा अध्याय सब पढ़ने के लिए समय नहीं है, लेकिन पहला कुरिन्थी बारह किसके बारे में अगर पूछेंगे तो स्पिरिचुअल गिफ्ट्स यानी आत्मिक वरदानों के बारे में लिखा है, है ना। वहां पर कितने वरदान है, किसी को ध्यान है? नौ वरदान। कितने वरदान है? वरदान और भी है, हम इसके बारे में पूरा डिटेल में सीखने जा रहे हैं, बड़ा मस्त आगे स्टडी होगा। लेकिन क्या होगा, वो क्या क्या एक वरदान का मतलब क्या है, आत्मा का फल के बारे में सब हम सीखेंगे, ठीक है। लेकिन यहां पर ऐसे लिखा है जैसे पवित्र आत्मा की इच्छा है वैसे वो एक एक को बांटता है। अर्जुन को एक दिया है ना, मल्लिका को दूसरा दिया, सौम्या को कुछ और दिया, वीके भाई को कुछ और दिया, ऐसे एक एक को क्या करेगा, अलग अलग वरदान वो देगा। जैसे कलीसिया की उन्नति होनी चाहिए उनको उसके हिसाब से पवित्र आत्मा अपनी इच्छा से वो वरदान देता है। हालेलुया, हालेलुया। बीच बीच में हालेलुया भी बोल सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर ये गिफ्ट है, ये गिफ्ट है जो परमेश्वर हमें देता है। आमेन, हालेलुया। ओके, सो पवित्र आत्मा के पास एक इच्छा शक्ति है, अपनी इच्छा के अनुसार वो क्या करता है, वरदानों को बांटता है। ओके, एज ही विल्स, है ना, जैस जिसे वो चाहता है, जिसे वो चाहता है नहीं, आ, आ, एक्चुअली हिंदी ट्रांसलेशन इतना सही नहीं है कि कौन सा वरदान वो चाहता है वो लोगों को देता है। ओके, आगे हम बढ़ेंगे। कुछ भी अगर मन में सवाल है तो लिख के डालें, अगर आपको क्लैरिटी नहीं है, स्पष्टता नहीं है, आप लिख के डालें, ठीक है। हम पवित्र आत्मा का वरदानों को मांग सकते हैं और वो देता भी है, लेकिन अपनी इच्छा के अनुसार वो देगा, है ना। पवित्र आत्मा के, अ, अ, पवित्र आत्मा के वरदानों के धुन में लगे रहो, ऐसे लिखा है, खास करके भविष्यवाणी के वरदान में लिखा हुआ है, ठीक है। हम मांग सकते हैं, लिखा गया मांगना है, धुन में रहे, हम मांगे, लेकिन फिर भी पवित्र आत्मा अपने इच्छा के अनुसार क्या करेगा, हमें कलीसिया की उन्नति के लिए वो वरदान देगा। हालेलुया, हालेलुया, आमीन, आमीन। तो क्यों ना हम एक लाइन अपने लिए अभी हम प्रार्थना करेंगे, परमेश्वर मुझे आत्मिक वरदानों से भर दे, पवित्र आत्मा मुझे आत्मिक वरदानों से भर दे। कि अगर अन्य भाषा का नहीं मिला है तो हम सबसे पहले वो मांगे, अन्य भाषा का वरदान। प्रभु ये बाइबल स्टडी खत्म होने से पहले मुझे पवित्र आत्मा के वरदानों से मुझे भर दे, अन्य भाषा से, अन्य भाषा का अनुवाद। और जैसे नौ वरदान वहां लिखे हैं, विश्वास है, चमत्कार करने का है, चंगाई का है, भविष्यवाणी का है, जो है बुद्धि का वचन, ज्ञान का वचन, अनुवाद करने का वचन, दुष्ट आत्माओं के बीच में परख, परख का वरदान, ये सारे वरदान हैं जो परमेश्वर ने हमें दिया है। प्रभु मुझे, मुझे ये साल खत्म होने से पहले आत्मिक वरदानों से भर दे करके प्रार्थना करें। आमेन, आमेन, हालेलुया, हालेलुया। ओके, हम आगे बढ़ेंगे। हाँ, वरदानों के बारे में हम बाद में सीखेंगे, इसलिए हम इसको सिर्फ बोल बोल के हम पर्सनैलिटी के बारे में देख रहे हैं, पवित्र आत्मा का व्यक्तित्व देख रहे हैं कि क्या क्या पवित्र आत्मा के पास है या वो क्या क्या उनके व्यक्तित्व में क्या क्या बातें हैं। ओके, अगला है ही फॉरबिड्स, यानी वो टोकता है, मना करता है, रोकता है। ठीक है, वचन पढ़ेंगे प्रेरितों का काम सोलह का छह और सात। प्रेरितों का काम एक्ट सिक्सटीन सिक्स एंड सेवन।
वे फ्रूगिया और गलातिया प्रदेशों में से होकर गए, क्योंकि पवित्र आत्मा ने उन्हें एशिया में वचन सुनाने से मना किया।
हाँ, हम जान, जैसे मैंने पहले कहा, पौलोस कई मिशनरी जर्नी, कई मिशनरी यात्राओं में जगह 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 जाके कलीसिया स्थापित किए। अब देखो, यीशु मसीह का आज्ञा है कि तुम पृथ्वी के छोर तक जाओ, सुसमाचार सुनाओ, चेले बनाओ, बपतिस्मा दो, है ना। जो शिक्षाएं मैंने, आज्ञाएं मैंने दी है, शिक्षाएं दी है, वो सब लोगों को करना सिखाओ, है ना। ये सब यीशु मसीह का आज्ञा है, लास्ट कमीशन, ग्रेट कमीशन, है ना, महान आज्ञा। नहीं, महान आज्ञा बोलते हैं क्या?
आदेश, महान आदेश, ठीक है। तो यीशु मसीह का वचन है ये। लेकिन क्या हुआ यहाँ, क्या जब वो जा रहे थे तो पवित्र आत्मा ने क्या किया? रोका, बोला कि वहां नहीं जाना, अभी नहीं जाना, अभी टाइम नहीं आया, अभी ये, ये समय नहीं है वहां जाने का। यद्यपि परमेश्वर की आज्ञा है, यीशु मसीह की आज्ञा है। इसका मतलब जैसे मैंने पहले कहा, पवित्र आत्मा की एक इच्छा है, एक मनसा, एक सोच है। परमेश्वर को पता है, पवित्र आत्मा को पता है हमें कब कहां जाना है और कब कहां नहीं जाना है। सही काम होगा तो भी पवित्र आत्मा का या परमेश्वर का क्या है, एक टाइम है हर बातों के लिए। इससे एक आश्वासन मिलता है, है ना, कि जो भी सही है जरूरी नहीं है कि वो अभी किया जाए, लेकिन सबका एक समय है। पवित्र आत्मा, तभी हम कहते हैं ना पवित्र, हम प्रार्थना करते हुए हम क्या बोलते हैं, पवित्र आत्मा अगुवाई देता है। तो प्रार्थना तो करना ही है, नहीं, लेकिन हम क्यों बोलते हैं ऐसे? अगर आपको पवित्र आत्मा अगुवाई दे रही है, अंदर से एक जोर आ रहा है, एक, एक क्या बोलते हैं, एक है ना, आप समझ रहे हैं, अंदर से जब आता है हाँ, तब तो अभी हम कहते हैं। अब देखो यहाँ अभी कितने लोगों के, जितने भी हैं, तीस चालीस पचास जितने भी बैठे हैं, तो मैं कहूँगी पवित्र आत्मा जिसको अगुवाई दे रहे हो प्रार्थना करे। तो हम देखते हैं ना कई बार एक या दो ही करते हैं, क्योंकि अगुवाई कभी-कभी हर चीज के लिए हर एक को नहीं मिलता है। तो मतलब हर चीज में पवित्र आत्मा क्या करता है, हमें अगुवाई भी देता है और कभी-कभी हमें कई बातों के लिए रोकता है, कुछ बोलने के लिए रोकेगा, है ना। जैसे कुछ मन में आ रहा है, कोई सही चीज होगा, लेकिन पवित्र अभी टाइम नहीं, अभी नहीं बोलना, अभी बोलने का टाइम नहीं है। क्योंकि अगर उसको एग्जाम्पल लेने जाऊंगी तो बहुत, आप लोग सब समझदार हैं तो आप समझ जाओ, है ना, कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना है, कितना बोलना है, कितना नहीं बोलना है, क्या बोलना है, सब कुछ पवित्र आत्मा हमें अगुवाई करेगा। हालेलुया। तो पवित्र आत्मा क्या करता है, यहां पर परमेश्वर की इच्छा, सिद्ध इच्छा ये थी, लेकिन सिद्ध मतलब परमेश्वर की इच्छा थी, लेकिन वो समय नहीं था वहां पर जाने के लिए। कहाँ जाने के लिए? वेफ क्या है, हम्म, to preach the word in Asia, Asia में वचन सुनाने से मना किया। ओके, तो अगला वचन उसके साथ जोड़कर हम देखेंगे, वो पढ़ेंगे प्रेरितों का काम सोलह का दस। ओके, वहां पर क्या लिखा है? ही परमिट्स, यानी वो अनुमति भी देता है। अगर वो रोकता है तो वो क्या करता है, वो अनुमति भी देता है, अनुमति भी देता है। पहले इसलिए रोका क्योंकि इस वजह से। प्रेरितों का काम सोलह का दस, क्या है जरा पढ़े, दूर से पढ़ो।
के यह दर्शन देखते ही हमने तुरंत मकिदुनिया जाना चाहा, यह समझकर कि परमेश्वर ने हमें उन्हें सुसमाचार सुनाने के लिए बुलाया है।
हाँ, यहाँ दर्शन देखा, दर्शन देखते ही पवित्र आत्मा ने प्रेरणा डाला, अभी हमें कहाँ जाना है? मकदोनिया जाना है। पहले कहाँ जा रहे थे? एशिया जा रहे थे। पवित्र आत्मा ने रोक दिया। क्यों? क्योंकि पवित्र आत्मा अभी चाह रहा था कि ये कहाँ जाएं? मकदोनिया जाएं, क्योंकि वहां पर उनका अभी का सेवकाई उनको वहां पर करना था। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। तो मैं फिर दोबारा कहना चाहती हूँ, पवित्र आ-, सही काम जरूरी नहीं है कि हमेशा सही जो काम है वो हमेशा किया जा सकता है, लेकिन हर चीज हमें पवित्र आत्मा की अगुवाई में जब हम करेंगे तब हमें क्या मिलेगा? सक्सेस। क्या मिलेगा? सफलता मिलेगी। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। ओके, तो क्यों ना अभी हम एक और बार हम जो है प्रार्थना करने जा रहे हैं ये दोनों पॉइंट को लेकर, क्या कि, कि पवित्र आत्मा हमें वो समझ दे, है हमारे अंदर आ, हम पहचान सके कि कब आप हमें रोकते हैं और कब आप हमें चीज़ों को करने की अनुमति देते हैं। कोई बिजनेस डील होगा, है ना, या कोई, अ, अ, मैरिज प्रपोजल होगा, है ना, अ, विवाह का, अ, प्रपोजल, है ना, शादी का आता है, या कोई नौकरी का जो प्रपोजल होगा। अलग-अलग चीज़ें हमारे जीवन में होती है, नहीं होती है? होती है, है ना। पवित्र आत्मा कहेगा नहीं, ये बिजनेस डील नहीं करना है, है ना, या ये, आ, आ, ये नौकरी लेना है, ये ऑफर लेना है, ये ऑफर नहीं, ठुकरा दो उसको, है ना। इस लड़की से अच्छी दिख रही होगी, सुंदर होगी, घर पैसे वाली होगी, पढ़ाई लिखी होगी, लेकिन अभी, अभी ये तेरे लिए नहीं, ये वाली तेरी नहीं है, ये अभी तेरे लिए नहीं, ये वाली तेरे लिए नहीं है, <laughs> ठीक है, है? तो ऐसे करके पवित्र आत्मा टोकेगा और पवित्र आत्मा अनुमति देगा। आमीन, हालेलुया। तो क्यों ना अपने दिल पे एक बार हाथ रखकर हम कहे, प्रभु हमें वो समझने की, समझने की शक्ति, वो सुनने की, हालेलुया, वो हमें शक्ति दे कि कब आप हमें रोकते हैं पवित्र आत्मा, कब आप हमें टोकते हैं, कब आप हमें मना करते हैं, हमें संवेदनशील कर। Lord help us to be sensitive O God, when you stop us O God, and when you Lord allow us to do things O God. और कब आप हमें अनुमति देते हैं, वो भी उस टाइम भी हमारे कदम ना रुके परमेश्वर, चाहे सुसमाचार सुनाने के लिए है, कोई निर्णय लेने के लिए है परमेश्वर, हालेलुया, हालेलुया, उस समय में कदम उठाने के लिए है, हालेलुया, जब उठाना है हम उठाएं और जब नहीं उठाना है हम, हम रुक जाएं परमेश्वर, हम इंतजार करें आपका, हालेलुया। दीव शंत गरेगस्यारबा। धन्यवाद यीशु के नाम में, आमेन, आमेन, हालेलुया, हालेलुया। ओके, अगला हम देखेंगे कि क्या है, पवित्र आत्मा बात करता है। क्या करता है? जोर से सब बोलेंगे, बोलेंगे पवित्र आत्मा क्या करता है?
ओके, कुछ वचन पढ़ेंगे। ब-, आ, प्रेरितों का काम, बहुत सारे वचन दिए हैं, वो सब अपने पास टाइम नहीं है सब कुछ पढ़ने के लिए, लेकिन हम एक आध वचन हम, आ, पढ़ देते हैं, या आप लिख के ले लो, पहले आप लिख के ले लो क्योंकि उसमें काफ़ी सारे वचन हैं। ओके, प्रेरितों का काम आठ का ट्वेंटी नाइन, उनतीस, दस, दसवां अध्याय का उन्नीसवां वचन, तेरहवां अध्याय का दूसरा वचन, प्रकाशित वाक्य दो अध्याय और तीन अध्याय, और भी जगह लेकिन ये कुछ ही लिखे गए हैं। ओके, प्रेरितों का काम आठ का उनतीस में है ना, हम देखते हैं परमेश्वर किससे बात करता है। एक एक जस जस डाल के चले जाएंगे। फिलिप्पुस से बात करते हैं, बस सिर्फ उतना ही हम पढ़ेंगे, ठीक है। क्या लिखा है? तब आत्मा ने, जोर से थोड़ा हम इन्वॉल्व हो जाएं, तब आत्मा ने फिलिप्पुस से कहा, बस काफी है, काफी है। आपने क्या कहा अभी वो हम इस पर ध्यान नहीं देंगे। आत्मा ने फिलिप्पुस से कहा। अगला डालेंगे, क्या है अगला वचन, जल्दी से डाल दो। किससे कहा अगला? पतरस उसे दर्शन देकर सोच रहा था कि आत्मा ने उससे कहा, पतरस से बोला। अगला वचन डाल दो, उन्नीस का, दस का उन्नीस, दस का उन्नीस डाल दिया ना, तेरह का दो, तेरह का दो, हाँ तेरह का दो, क्या लिखा है पढ़िए। जब वे उपवास सहित प्रभु की उपासना कर रहे थे तो पवित्र आत्मा ने कहा कि पौलुस और बरनबास को मेरे लिए अलग करो। अगला, अगला डालेंगे प्रकाशित। अच्छा ये तो बहुत सारा वचन है, ये क्या है मैं बताती हूँ। प्रकाशित वाक्य में कितनी कलीसियाओं को यीशु ने संदेश दिया? जोर से बोलिए, सात कलीसिया को। और वहां पर कहता है, वहां हर जगह यीशु मसीह का संदेश, जो आत-, जो आत्मा कहती है वो तुम सुनो। हम्म? है?
जिसके कान है जो आत्मा
हाँ वही, वही, हाँ, वो, अ, हाँ, वो कई जगह है, मैं अभी टाइम नहीं है इसलिए हम लोग उसको नहीं पढ़ेंगे। सातों कलीसिया को लिखा गया है जो आत्मा, हाँ, can you just pick up one verse, any one verse, क्योंकि वो टाइम नहीं था तो मैंने इसलिए सारा, अ, एक एक वर्स करके लिखा नहीं। Just, just see what the Spirit is saying to the churches, ऐसे करके लिखा हुआ है जो आत, हाँ
जिसके जिसके कान हो वो सुन ले कि आत्मा कलीसिया से क्या कहता है।
हाँ, सब इस वचन को जोर से पढ़ेंगे क्योंकि आज भी पवित्र आत्मा कलीसिया से बहुत कुछ कह रहा है।
Verse 11, Revelation 2.
हैं? टू इलेवन, टू इलेवन डाल, इसको देख के हम पढ़ेंगे सब, जिस, अ, पढ़ें जोर से। जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसिया से क्या कहता है।
अच्छा, यहाँ पर एक करेक्शन कर देती हूँ। आत्मा क्या कहती है नहीं, आत्मा क्या, क्योंकि आत्मा को हम क्या स्त्रीलिंग में हम बोलते हैं ना, उसकी आत्मा आई आई आया करके बहुत कम बोलते हैं, आई आई, वो आ, क्या फेमिनिन एक बोलेंगे, स्त्रीलिंग है। लेकिन अब हमें पता चल गया है कि पवित्र आत्मा कौन है। केवल एक आद, एक, एक, एक क्या बोलते हैं, एक शक्ति नहीं है, इसलिए क्योंकि वो एक व्यक्ति है और परमेश्वर है, तो परमेश्वर को हम पुल्लिंग है ना, हम क्योंकि हिंदी में इतना पता नहीं लगता, लेकिन अंग्रेजी में पता लगता है, ही करके बोलते हैं, ही ही करके बोलते हैं। जो अंग्रेजी जानते हैं उनको ही करके बोलते हैं, शी करके नहीं बोलते। औरत को शी बोलते हैं, आदमी को ही बोलते हैं, लेकिन हिंदी में तो ऐसा है नहीं, इसलिए वो कंफ्यूजन नहीं है। तो हम क्या है, पवित्र आत्मा आती है नहीं बोलेंगे, पवित्र आत्मा आता है। आमेन, हालेलुया। आत्मा बात करती है नहीं, आत्मा बात करता है। तो हमारी प्रार्थनाओं में भी अब से ये बदलाव लाएंगे, ठीक है, क्योंकि हमारी प्रार्थनाओं में भी ये गलतियां हम लोग कई करते हैं, तो अब से हम ऐसा नहीं करेंगे। अगर बोल भी दिया कोई बात नहीं, परमेश्वर डंडा नहीं मारेगा, लेकिन हम सीख सकते हैं, उसको हम बदल सकते हैं। तो पवित्र आत्मा बात करता है, हर एक कलीसिया से करता है। तब हमको क्या करना है? जब पवित्र आत्मा बात करता है तो क्या करना है? सुनना है। सारे जवान ऐसे करेंगे, सुनना है, है ना? आमीन। तो क्यों ना, बुरा मत मानिए, लेकिन एक बार हम ऐसे, ज्यादा ऐसे भी नहीं किया तो भी एक बार हम कानों को जरा पकड़ के, है ना, हम ऐसे रख के, प्रभु पवित्र आत्मा आप जो बात करते हो हमें सुनने के लिए मदद करें। Lord help us to hear what you are speaking to the church. पवित्र ANHOP से क्या बोल रहा है पवित्र आत्मा, वो सुनने के लिए परमेश्वर हमारे आत्मिक कानों को इन दिनों खोल दे। हम जमा जब हमारे कान खुल जाएंगे, हम पवित्र आत्मा हाले जैसे पतरस से बोला, जैसे फिलिप्पुस से बोला, हाले जैसे कलीसिया अंत्योकिया में कलीसिया से बोला, वैसा हम भी सुन पाएंगे। हालेलुया, हालेलुया, यस लॉर्ड। और ये कवान, ये कान सबसे अधिक आपकी आवाज सुनने पाए यीशु के नाम में। आमेन, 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 हालेलुया। सब जोर से बोले, पवित्र आत्मा बात करता है। अब कोई भी आपसे बात नहीं करता तो आप किसके साथ बैठ के बात कर सकते हैं? आमेन। देख, बच्चों को देखा है, बच्चे बोलते हैं ना, मेरे से कोई बात नहीं करता। सुना है कभी? सारे बच्चों के साथ ये नहीं होता, लेकिन जो बच्चे जो थोड़े से चुप चुप से रहते हैं तो वो क्या के कंप्लेन करते हैं, मेरा कोई फ्रेंड नहीं है, मेरे से कोई बात नहीं करता, मेरे से कोई बात नहीं करती। तो एक माता या पिता होकर, एक मसीही माता पिता होकर सबसे अच्छा सलाह उस टाइम आप क्या दे सकते हो?
बोलो बेटा बेटी, पवित्र आत्मा के साथ फ्रेंडशिप कर लो, आपके साथ वो हमेशा क्या करेगा? बात करेगा। हालेलुया, हालेलुया। सच में हम ऐसे एडवाइजर्स हम अपने बच्चों को दे सकते हैं। हालेलुया। पवित्र आत्मा बात करेगा और हम, क्योंकि सबसे बढ़िया हम पवित्र आत्मा से सुने। आमेन। और कभी भी वो हमें गलत सलाह नहीं देगा। आमेन, आमेन। जल्दी से हम जाएंगे अगला, पवित्र आत्मा प्रेम करता है, प्यार करता है। ये एक चीज है जो इस स्टडी में मेरे दिमाग को खोल दिया, क्योंकि मैंने कभी भी ऐसे नहीं सोचा था। परमेश्वर प्रेम करता है वो था, लेकिन पवित्र आत्मा जो तीसरा व्यक्ति है त्रित्व में, कि वो मतलब वैसे तो मालूम है कि परमेश्वर प्रेम करता है, लेकिन इस तरीके से मैंने कभी नहीं सोचा कि पवित्र आत्मा मुझसे प्रेम करता है। इसलिए मुझे वापस पवित्र आत्मा को भी क्या करना चाहिए? प्रेम करना चाहिए, क्योंकि वही तो मेरे संग रहता है, वही तो मेरे भीतर रहता है, है ना? क्योंकि पिता सिंहासन पे बैठा हुआ है, यीशु मसीह दाहिने हाथ पे, लेकिन हमारे संग और हमारे भीतर कौन है? कितना, कितना अधिक हमें पवित्र आत्मा को रिकॉग्नाइज करने की जरूरत है। मतलब पवित्र आत्मा की पहचान करना कितना जरूरी है। इसलिए मैं कह रही हूं हमें नजरअंदाज नहीं करना है। बेनी हिन, पास्टर बेनी हिन का एक किताब है गुड मॉर्निंग Holy Spirit. किसी ने पढ़ा? सिर्फ एक ही ने पढ़ा। हाँ, पास्टर जी ने भी पढ़ा, अनु ने पढ़ा, मैंने भी पूरा पढ़ा या नहीं मुझे ध्यान भी नहीं है। हाँ, लेकिन, अ, पढ़ा शुरू तो किया था, खत्म किया नहीं, मुझे याद नहीं है, है ना। अ, कई सालों पहले पढ़ा था इसलिए सारा याद नहीं मुझे। लेकिन गुड मॉर्निंग मतलब बेनी हिन पास्टर जी, अ, जो बेनी हिन पास्टर हैं वो बहुत सारी बातें उसमें हैं, लेकिन उनको जब एहसास हुआ कि पवित्र आत्मा एक व्यक्ति है जो मेरे संग और साथ रहता है, उनको कुछ कुछ अनुभव हुए, तो वो सुबह उठ के पवित्र आत्मा को क्या करते हैं? जैसे व्हाट्सएप पे कई लोग रोज good morning, good evening, good night, good afternoon, चाय पिया, कॉफी पिया, है ना। मैं तो परेशान हो जाती थी ऐसे मैसेज से। और फिर मैंने अंत में कुछ लोगों को बोलना पड़ा, प्लीज मुझे मत भेजो ये। फिर मैं बो-, खोलना भी बंद कर दिया था, ठीक है। तो लेकिन सबसे बढ़िया, सबसे पहले गुड मॉर्निंग। अगर हमें स्मरण, एक्चुअली जब हमें एहसास हो जाएगा कि पवित्र आत्मा मेरे संग है, तो हम क्या पवित्र आत्मा से बात करेंगे, है ना। हम बात करना शुरू करेंगे। अच्छा, जब मैं ये स्टडी ले रही थी तो मेरे को ये और एहसास, एहसास होने लगा पवित्र आत्मा का। सच मैं विश्वास करती हूँ ये मेरे जीवन को तो बदल डालेगा, आपका भी बदल डालेगा। आमेन, हालेलुया, हालेलुया। तो हम चलते फिरते भी शायद हो सकता है पागलों जैसे दिखे। क्यों? क्योंकि हम बात कर रहे हो। अब वैसे भी आधे से ज्यादा लोग तो पागल जैसे ही दिखते हैं, क्यों? वो कान में इधर लगा देते हैं। और शुरू में मेरे को पता नहीं था ये जो कान में लगाते थे ना कि ये कुछ बात करने वाली चीज है। मैं सोचती ये किससे बात कर रहे हैं ये, मतलब दिमाग खराब है, मैं सोचती थी। फिर मुझे पता चला, अभी नहीं बहुत साल पहले की बात है, कि ये कनेक्टेड रहता है फोन से और उससे बात करते। जब शुरू शुरू में निकला था, मुझे लगा उनको कान सुनाई नहीं देता, जो मशीनें होती है ना वैसी कुछ मशीन लगाई है <laughs> लेकिन ये मालूम नहीं था कि ब्लूटूथ है करके, फिर बाद में पता चला। तो मतलब वैसे भी ज्यादातर लोग तो <laughs> पागल जैसे ही दिखते हैं, तो क्यों ना हम भी, कोई बात नहीं, हम मसीह के लिए पागल दिखेंगे तो क्या हो गया, कम से कम हमारे बात में कुछ दम है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। कल जब मेरा रूट कैनाल ट्रीटमेंट हो रहा था तो मैं कल पवित्र आत्मा से पूरा टाइम बात कर रही थी, मतलब से कर रही थी लेकिन कर रही थी, लेकिन मेरे को एहसास हुआ कि सच में कि, और मैं कह रही हूँ कल मेरा रूट कैनाल ट्रीटमेंट इतना सक्सेस हो गया, मतलब मैं डर रही थी लेकिन मैंने कहा नहीं पवित्र आत्मा, मैं आपके बारे में शिक्षा सिखाने ही नहीं जा रही, मैं खुद सीख रही हूँ, आप मेरे संग साथ हैं, आप सब कुछ मेरे लिए कर सकते हैं। मैंने एक एक जो चीज मांगा पवित्र आत्मा ने मेरे लिए किया। हालेलुया। मेरे को ऐसा, क्योंकि पिछली बार जो ट्रीटमेंट हुआ मुझे पता है दोबारा खोलना पड़ा सारा जो बंद किया, और उसमें काफ़ी परेशानी होती है, है ना, खर्चा भी होता है, तकलीफ भी होती है, है ना। लेकिन इस बार मैंने कहा प्रभु ऐसा ऐसा होना चाहिए करके, कोई दिक्कत नहीं हुआ, आराम से सब कुछ हो गया। और मैं वो डॉक्टर के लिए मैंने कहा पवित्र आत्मा इसको बुद्धि दे, इस डॉक्टर को बुद्धि दे। वो पूरा जो है सवा घंटा उधर मैं पड़ी रही, पवित्र आत्मा ने, मैं कहूँगी कि मेरे को एक घंटा पंद्रह मिनट मुंह बंद करे बिना मुंह खोल कर रखने के लिए मदद किया। आमीन। मैंने कहा डॉक्टर को ये बाइबल से वचन देना चाहिए, क्या है कि डॉक्टर आप, आपके डेंटिस्ट, डेंटिस्ट के क्लिनिक में लिखने का बाइबल में एक बड़ा वचन, अच्छा सा वचन है। मैंने सोचा मैं बोल के आऊंगी, अगली बार मैं बोलूंगी, open your mouth wide and I will fill it. <laughs> कल ये, कल ये प्रकाशन मुझे मिला कि अपने मुंह को विस्तार से खोल और मैं उसे भरूंगा। डॉक्टर भी क्या करता है, हमारे दांतों को फिल करता है, फिलिंग करता है, भरता है। ये वचन मुझे मिला। मैंने कहा कल जाके उसको बाइबल से ये वचन, कल या जब भी, भी अगली बार जाऊंगी सिखाऊंगी कि आपके लिए भी डेंटिस्ट जी बाइबल में वचन है, ये आप लिख के डालो, ये बाइबल का है। <laughs> एनीवे, तो मतलब तो देखो पवित्र आत्मा से बात कर रही थी तो डॉक्टर के लिए भी मुझे वचन मिल गया बाइबल से। हालेलुया, कितना मजेदार है ना। आमीन। ये जर्नी पवित्र आत्मा के संग संग हम जब चलेंगे तो हम खुद से भी, मतलब हम बैठे बैठे भी बात कर सकते हैं, ड्राइव करते करते भी हम बात कर सकते हैं। आमीन। ओके, जल्दी चलेंगे अब, आ, हमारा समय भी दौड़ रहा है। पवित्र आत्मा क्या करता है, हमने देखा प्रेम करता है। जल्दी से वो वचन पढ़ेंगे, हमारा टाइम जल्दी भाग रहा है, कुछ आती मिनट बचे हैं।
हे भाइयों, मैं यीशु मसीह का जो हमारा प्रभु है और पवित्र आत्मा के प्रेम का स्मरण दिलाकर तुमसे विनती करता हूँ कि मेरे लिए परमेश्वर से प्रार्थना करने में मेरे साथ मिलकर लौलीन है।
हाँ हाँ, ओके, पवित्र आत्मा का क्या लिखा है? प्रेम। सब जोर से बोले, पवित्र आत्मा का प्रेम, पवित्र आत्मा का प्रेम, पवित्र आत्मा का प्रेम। हालेलुया। पवित्र आत्मा क्या करता है? प्रेम करता है। Hallelujah. For the love of the Spirit, पवित्र आत्मा का प्रेम। फिर दोबारा कहना चाहूंगी, अगर आपको लगता है आपसे कोई प्रेम नहीं करता है, आपका पति, आपकी पत्नी, आपके माता-पिता, आपके बच्चे, क्योंकि ये सब कैटेगरी के लोग पाए जाते हैं, कलीसिया के अंदर भी कई लोग पाए जाते हैं कि मेरी कोई सुनता नहीं है, पवित्र आत्मा सुने, मेरा कोई मुझसे कोई बात नहीं करता, पवित्र आत्मा बोलेगा, मुझसे कोई प्रेम नहीं करता, लेकिन कौन करता है? पवित्र आत्मा। हालेलुया, जो आपके संग है और आपके अंदर है। आमीन। पवित्र आत्मा, तो कभी भी हमारे मुंह से ये वचन नहीं निकलना चाहिए, मुझसे कोई प्रेम नहीं करता। कौन करता है? पवित्र आत्मा आपसे प्रेम करता है। हालेलुया, हालेलुया। उसको समझाने की जरूरत नहीं है, आप समझदार लोग हैं, मैं सोचती हूँ इतना काफी है। आमीन। पवित्र आत्मा मुझसे प्रेम, ये अंगीकार करना चाहिए। जब शैतान आपके कान में आके फुसफुसाए, कोई तुमको नहीं चाहता, कोई तुमको पसंद नहीं करता, कोई तुमसे प्रेम नहीं करता। आपको पता है, ये गवाही मैंने विश्व भर में पता नहीं कितनी जगह में जाके दिया है। जब मैं अपनी गवाही देती हूँ कि शैतान ने मुझे इस जाल में फंसा के रखा था कि मुझसे कोई प्रेम नहीं करता, और मैंने बहुत, अ, दिक्कत इस सोच की वजह से मेरे, अ, मैंने भुगता है, है ना, कि मुझ, मेरे माँ, माँ बाप नहीं प्रेम करते। इवन शादी के बाद भी ये विचार शैतान लाता था कि तेरा पति तुझसे प्रेम नहीं, जबकि इतना ज्यादा वो मुझसे, क्योंकि वो एक, एक बंधन था मेरे अंदर, है ना। हाँ, लेकिन परमेश्वर ने, अभी समय नहीं है वो गवाही देने के लिए, लेकिन परमेश्वर ने जब मुझे छुड़ाया, आज मेरे अंदर इतना हिम्मत और हियाव है कि आज, आज की बात कर रही हूँ कि आज मतलब इन समयों की, कि मुझे अंदर से कोई करे ना करे, परमेश्वर मुझसे प्रेम करता है। आमीन। इसलिए क्या है, मेरे को अभी पहले पहले क्या, मैं रो रो के फालतू में, अंग्रेजी में बोलते हैं पिट्टी पार्टी, पिट्टी पार्टी बोलते हैं, मतलब अपने ऊपर हाय हाय करके रोना, बेकार की बातों में, मुझे कोई पसंद नहीं करता, मुझे कोई प्यार नहीं करता, मुझे कोई पूछता नहीं है, ऐसे करके फालतू में इतने आंसू मैंने बहाए, मैंने कितने तकिया गीला कर दिया बेकार में। उतना मैं अगर आत्माओं के लिए बहाती तो कुछ फायदा होता, लेकिन मैं धन्यवाद करती हूं कि परमेश्वर ने मुझे उस बंधन से छुड़ाया। हालेलुया, हालेलुया, आमीन। तो पवित्र आत्मा हमसे क्या करता है? जोर से बोलो, प्रेम करता है। हालेलुया, हाले। अगला जल्दी से जाएंगे, पवित्र आत्मा दुखी भी होता है। एक बार हम मिलकर बोलेंगे, धन्यवाद पवित्र आत्मा, आप मुझसे प्रेम करते हो। आमीन। जोर से बोलें, धन्यवाद पवित्र आत्मा, आप मुझसे प्रेम करते हो। हाँ, सबसे बढ़कर आप बोलो, सबसे बढ़कर, हालेलुया, धन्यवाद कि आप मुझसे प्रेम करते हो। हालेलुया। सोच के देखो, हमें भुगतता होगा पवित्र आत्मा, नहीं?
और जैसे अगले पॉइंट में हम कितनी बार हम पवित्र आत्मा को दुखी करते होंगे। आप मानो ना मानो, लेकिन हम दुखी करते हैं, हम दुखी करते हैं हमारे सोच से, हमारे बोल से, हमारे चाल चलन से, और पवित्र आत्मा को इग्नोर करते हुए। जब हमें कोई एक व्यक्ति इग्नोर करता है, मुझे पता है कई बार, पता नहीं मैं खोई रहती हूँ कई बार चीजों में, मेरे को कितनी बार जय मसीह लोग बोलते हैं, और फिर जब मैं उनको जाके जय मसीह बोलते हैं, हमने तो आपको पहले भी बोला था लेकिन आपने जवाब नहीं दिया, क्योंकि उस टाइम मेरे को ध्यान ही नहीं रहा कि मतलब है ना, तो इग्नोर करते तो बुरा मान जाते, मतलब नजरअंदाज करते हैं, और क्या बोलते हैं उसको, अनदेखा कर देते हैं, तो दुखी हो जाते हैं। हम कितना बार पवित्र आत्मा को हम इग्नोर करते हैं, है ना, लेकिन पवित्र आत्मा को हम अलग-अलग रीति में हम दुखी कर देते हैं। जैसे मैंने कहा, पहले वो टोकता है तो हम फिर भी करते हैं, जब वो करने को बोलता है जब हम नहीं करते। ये सब समयों में पवित्र आत्मा को क्या होता है, हम शोकित करते हैं, हम दुखी करते हैं, है ना। तो हम वचन पढ़ेंगे, अ, एफएसी चार का तीस।
परमेश्वर के पवित्र आत्मा को शोकित मत करो।
हाँ, ये आज्ञा है, ये आज्ञा है। This is a command, do not grieve the Holy Spirit. इसका मतलब ये कलीसिया पवित्र आत्मा को क्या कर रही थी? शोकित कर रही थी। ये कौन सी कलीसिया है, कौन सा पत्री है ये? एफएसी। प्रकाशित वाक्य में जाएंगे, दो का चार, दो का चार, प्रकाशित वाक्य दो का चार, क्या लिखा है?
पर मुझे पर मुझे तेरे विरुद्ध यह कहना है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है।
हम्म, एफएसी कलीसिया में क्या हालत थी? क्या हालत थी? क्या हमारी कोई पहचान हम कर सकते हैं इसके साथ? हम सब कर पाएंगे शायद। बहुत अच्छे गुण हैं उनके अंदर, इसके ऊपर इतने सारे गुण लिखे हुए हैं, लेकिन परमेश्वर की आत्मा क्या कहते हैं, एक चीज तेरे विरुद्ध में है बस, क्या है? पहला प्रेम तुमने खो दिया, जिसकी वजह से पवित्र आत्मा कह रही है मैं शोकित हूं, मैं दुखी हूं। तो सोच के देखिए, जब हमारे अंदर से वो पहला प्रेम चला जाता है तो हम क्या कर रहे हैं? पवित्र आत्मा को दुखी कर रहे हैं, शोकित कर रहे हैं। पहले हम बोलते थे हम मसीह हैं, लेकिन अभी हम झिझ-, झिझकते हैं। पहले हम सुसमाचार सुनाते थे, लेकिन अभी हम, पहले हम प्रार्थना करते थे, लेकिन अभी नहीं। अभी हर एक चीज, हर एक चीज में जब हम पीछे हट जाते हैं, हम, हम पवित्र आत्मा से या परमेश्वर से अलग हम दूसरों के संगति पसंद करते हैं या दूसरों की सुनना पसंद करते हैं या दूसरी बातों पर विश्वास करते हैं, तो हम क्या करते हैं? वचन के अलावा हम जब शत्रु के झूठ को हम पर विश्वास करते हैं तो क्या होता है? हम पवित्र आत्मा को शोकित करते हैं, दुखी करते हैं।
क्यों ना एक बार हम अपने लिए प्रार्थना करें, प्रभु जी मैं कभी भी आगे से आपको शोकित ना करने पाऊं, दुखी ना करने पाऊं, मुझे सेंसिटिव कर दे, बिल्कुल जैसे हा-, हालेलुया, हाँ, प्रभु, हम, हम जब किसी से प्रेम करते हैं तो हम उनको दुखी नहीं करना चाहते, चाहे वो हमारे माता पिता हैं, पति है, पत्नी है, बच्चे हैं, जो भी होंगे। तो बिल्कुल वैसा ही पवित्र आत्मा हम, हमें मदद करे, मुझे मदद करे कि हम इस आपसे इतना प्यार करें कि हम आपको दुखी करने में हम कतराएं, हम, हम रुक जाए परमेश्वर। हालेलुया, हमारे संत कि आपको दुखी, आपको दुख होगा करके प्रभु जी वो चीज हम ना करें, और जो हमें वो करना है वो हम कर पाए परमेश्वर, ताकि हालेलुया हम आपके चेहरे पर एक मुस्कान हम ला सके। और पिता जैसे आपने यीशु के लिए कहा कि ये मेरा प्रिय पुत्र है, इसमें मैं अति प्रसन्न हूं, ऐसा हम आम परमेश्वर आपसे गवाही प्राप्त करें। धन्यवाद यीशु के नाम में, आमेन, आमेन, आमेन। हालेलुया। तो पवित्र आत्मा को हम दुखी ना करें। हम, हम ये सोचें, ये सोचें, देखो हम पाप इसलिए, ऐसा नहीं होना चाहिए मैं पाप इसलिए नहीं करता क्योंकि मेरे को डर है कि डंडा मिलेगा। एक वो वाला भी होता है, है ना, कि पाप करने से दंड मिलेगा, कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाएगा, परमेश्वर मुझे छुएगा, मेरे परिस्थिति को छू लेगा, फिर ये नहीं। मैं पाप इसलिए नहीं करती क्योंकि मेरा परमेश्वर को, पवित्र आत्मा को मैं शोकित नहीं करना चाहती, मैं दुखी नहीं करना चाहती। समझ रहे? इसलिए हम कुछ चीजों को करने से अपने आप को रोकें, नहीं परमेश्वर दुखी हो जाएगा। क्या बोला यूसुफ ने? यूसुफ, यूसुफ है, यूसुफ ना, यूसुफ ने क्या बोला कि ये पाप मैं परमेश्वर के विरुद्ध नहीं कर सकता। वो समझ उसके अंदर थी कि परमेश्वर को मैं दुखी नहीं कर सकता, इसलिए मैं ये पाप नहीं करूंगा, इसमें मैं तेरा साथ नहीं दूंगा। तो वो समझ अगर हमारे अंदर है कि हम पवित्र आत्मा खेदित होगा, दुखित हो, दुखी होगा, शोकित होगा, तो हम कई चीजें करने में कदम नहीं बढ़ाएंगे। आमीन। आखिरी पॉइंट है, वो क्या करता है? पवित्र आत्मा हमारे लिए प्रार्थना करता है, हमारे लिए। मैं इसको स्टडी कर रही थी, मैंने जैसे कहा ये वचन दोबारा आया है रोमी 8 का 26 और 27, जो हमने शुरू में भी लिया था। इसका गहराई में नहीं जा सकती क्योंकि बहुत टाइम लगे, लगेगा इसमें। आ, अच्छा, एक और पॉइंट जो शोकित में है, मैंने थोड़ा नोट्स मैंने नहीं देखा, उसको भी देखकर, अ, मैं आपको वो चीज़ बताना चाहती हूँ कि he can only be grieved by those he loves.
हुँ? हम किसको शोकित कर सकते हैं? जिसको जो हमें प्रेम करता है। याद रखिएगा, जो हमें प्रेम नहीं करता उसको हम गुस्सा दिलाएँगे। कोई कुछ समझ पा रहा है? जैसे मैं जस पासबान और मेरे संबंध में आप एक, एक समझाने के लिए बता सकती हूँ कि मुझे कभी भी गुस्सा नहीं आता उनके ऊपर। क्यों? क्योंकि मैं उनसे अत्यंत प्रेम करती हूँ। लेकिन अगर समझ लो, क्योंकि हम भी तो इंसान ही है ना, अगर कुछ बात हो जाए तो क्या हो जाता है, मेरे को दुखी हो जाती हूँ। अगर कुछ भी बात समझ लो, उन्होंने कुछ बोल दिया जो मुझे अच्छा नहीं लगा, कुछ भी है, या उन्होंने ऐसा, मतलब कभी कदार ही होता है, लेकिन अगर समझ लो, एक अपने उदाहरण में बता रही हूँ, गुस्सा नहीं आता मुझे कि हम्म, एक होता है ना वैसा नहीं, जैसे कई लोगों को आता है गुस्सा। मुझे पता है कितने सारे लोग श्रापित करते अपने पति को या पत्नी को, लेकिन मैं सोच भी नहीं सकती ऐसी बात। क्यों? क्योंकि मैं उनसे अत्यंत प्रेम करती हूँ। लेकिन क्या हो सकती हूँ, समझ लो कुछ भी बात हो गई तो क्या हो सकती हूँ? क्यों? क्योंकि मैं उनसे अत्यंत प्रेम करती हूँ। बिल्कुल वैसा ही पवित्र आत्मा को हम गुस्सा, एंग्री नहीं करो, पवित्र आत्मा गुस्सा नहीं, लेकिन क्या होता है, वो अंदर रह के वो शोकित हो जाता है, दुखी हो जाता है। याद रखना, दुखी वही लोग होते हैं जो प्रेम करता है, बाकी लोग क्या होंगे? गुस्सा। गुस्सा मतलब इसका मतलब ये नहीं हम बच्चों को गुस्सा करते हैं, हम दुख से ही उनको क्या करते हैं, हम हमको वो दुख दुख किया इसलिए हम उनको अनुशासित करते हैं। ओके, उसमें नहीं जाएँगे, टाइम नहीं है। आखिरी पॉइंट, पवित्र आत्मा क्या करता है? प्रार्थना करता है, हमारे लिए प्रार्थना करता है और हमारे द्वारा भी वो प्रार्थना करता है। हालेलुया। ओके, ये स्टडी जैसा मैंने सोचा वैसा नहीं गया, उस बहुत ही स्लो में गया है, कोई बात नहीं, हम अगली बार उसको थोड़ा और स्पीड में करेंगे। ये आखिरी पॉइंट हम लेंगे। तो कितना आश्वासन हमें होता है जब आ, आ, जब हमें आ, आ, एक समझ मिलता है कि मेरे लिए हाँ हाँ पासबान प्रार्थना करते हैं, मेरे अगुवे प्रार्थना करते हैं, हाँ मेरा पति मेरे लिए प्रार्थना करता है, है ना। कल मैं जब रूट कैनाल के लिए जा रही थी तो मैंने पासबान को एक मैसेज ऑडियो में भेजा कि मैं रूट कैनाल के लिए जा रही हूँ, मेरे लिए प्रार्थना करना, <laughs> क्योंकि मेरे अंदर डर था पिछली बार का जो अनुभव था, है ना। तो मतलब तो और समझ लो वो मेरे लिए, है ना, प्रार्थना करते हैं, मुझे वो पता है कि वो मेरे लिए कर रहे हैं, जब वो करते हैं तो कितना अच्छा लगता है, कितना कंफर्टिंग, कितना आश्वासन देता है मुझे। सोच के देखिए कौन हमारे लिए प्रार्थना करता है? पवित्र। वो वचन जरा पढ़ दें, जल्दी से पढ़ दें।
इसी रीति से आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सहायता करता है, क्योंकि हम नहीं जानते कि प्रार्थना किस रीति से करना चाहिए, परंतु आत्मा आप ही ऐसी आहें भर भरकर जो बयान बाहर से जो बयान से बाहर है, हमारे लिए विनती करता है।
हम्म। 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 ठीक है, तो इसको हम थोड़ा और अगली बार एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन इतना मैं कहना चाहती हूँ कि वो हमारे लिए हमारे द्वारा प्रार्थना करता है। कुछ समझ में आया? ठीक है, हमें पता नहीं हमें क्या प्रार्थना करना है, ये नौकरी चुनना है, जैसे मैंने पहले कहा ये, ये वाली लड़की से के शादी करना है, या वहां जाके अपना घर शिफ्ट करना है, कौन सा बिजनेस, मतलब कोई भी चीज हमारे जीवन से जुड़ा हुआ हमें पता नहीं, तो हम क्या करेंगे? तभी हम कहते हैं अन्य भाषा में प्रार्थना करना है, है ना। तो पवित्र आत्मा हमारे द्वारा, हमारे दुख में, तकलीफ में, हमारे बीमारी में हम पड़े हुए हैं, हमें पता ही नहीं कि ये बीमारी हमें ले जाएगी या हमें चंगाई के लिए प्रार्थना करें। जैसे कई लोग हो जाते हैं, बूढ़े हो जाते हैं, तो है ना, हम, हम तो हमेशा चंगाई के लिए प्रार्थना करते हैं, लेकिन पवित्र आत्मा हमको क्या करेगा, जब हम अपने आप को पवित्र आत्मा के हाथ में देंगे तो पवित्र आत्मा हमारे द्वारा हमारे विषयों के लिए, हमारे लिए, हमसे जुड़ा हुआ विषय, देश के लिए, किसी के लिए भी वो प्रार्थना करेगा। ठीक है, नहीं समझ आया अगली बार थोड़ा सा और समझाएंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारी बातें समझनी है, लेकिन इतना ही बोल के फिल-, फिलहाल मैं, अ, अ, अंत करना चाहती हूँ कि वो हमारे लिए और वो हमारे द्वारा प्रे-, प्रार्थना करता है। मतलब आपके विषयों के लिए जो आपको नहीं पता कि क्या प्रार्थना करना है, पवित्र आत्मा आपके द्वारा उन विषयों के लिए प्रार्थना करता है। और कई बार आहें, क्या वो क्या है, आहें भर भर कर जो बयान से बाहर है, मतलब हम शब्द भी नहीं बोल रहे होंगे तो तभी भी वो क्या करता है, जो सही प्रार्थना है हमारे द्वारा पिता के सामने, वो स-, हमारी आहें, जो केवल आहें होंगी, केवल आवाजें होंगी, केवल आंसू होगा, केवल रोना होगा, लेकिन उसको भी शब्द में बदल कर पिता के सामने वो प्रस्तुत करता है। हालेलुया, अपनी इच्छा के अनुसार। आमीन, समझ गए? तो अगर हम गलत भी करेंगे तो भी क्या है, पिता के सामने जब वो प्रार्थना जाएगा वो सही रूप से वो प्रस्तुत करेगा। जब हम दिल से करेंगे तो, जब जिद करेंगे तो वो अलग बात है, उसकी बात नहीं कर रहे, ठीक है, उसके लिए भी उदाहरण है, लेकिन अभी उसमें नहीं जाएंगे क्योंकि अपने पास अभी टाइम नहीं है। ठीक है, एक और चीज़ बोलकर, एक्चुअली मुझे आज दो चीज़ करना था लेकिन इतना ही टाइम, कोई नहीं, मैं भी, मेरे भी लिए स्पीड बढ़ने के लिए आप लोग प्रार्थना करें, ठीक है। आ, आ, क्योंकि टाइम नहीं है तो इत, बस इंट्रोड्यूस करके मैं आपको just put the next slide.
सिर्फ एक आपका ज्ञान, ज्ञान के लिए दे रही हूं, ज्ञान के लिए कि पवित्र आत्मा का उल्लेख है नए नियम में कितनी बार किया गया है? क्या नंबर लिखा हुआ है? दो सौ इकसठ, दो सौ इकसठ बार पवित्र आत्मा के बारे में आ, का अंश, मतलब पैसेजेस, पवित्र आत्मा से जुड़ा हुआ जो पैसेज है, जो अंश है, पैसेजेस बोलते हैं, जो कुछ कुछ वचन है, वो दो सौ इकसठ बार नए नियम में दिया गया। ठीक है, जल्दी से डाल दो अगला अगला रेफरेंस। और सुसमाचार में छप्पन, छप्पन है ना, है 56 टाइम्स सुसमाचार में पवित्र आत्मा के बारे में उल्लेख किया गया है। और प्रेरितों के काम में 57 टाइम्स, एक ही किताब में, पहले चार किताब में इतनी बार लिखा गया है, और प्रेरितों के काम में 57 टाइम्स उल्लेख किया गया है। ठीक है, और पौलुस की पत्रियों में जो आई थिंक 13 और 14 है ना, मुझे अभी एकदम से नंबर याद नहीं आ रहा, किसी को पता है तो आप बता सकते हैं। थर्टीन, थर्टीन, तेरह किताब पत्रियां पौलुस ने लिखी है, उन पत्रियों में 112 बार पवित्र आत्मा के का उल्लेख किया गया है पौलुस ने। ठीक है, और रिमेनिंग यानी बाकी जितने भी अध्याय और पत्रियां हैं, पत्रियां ही हैं बाकी ज्यादातर, और प्रकाशित वाक्य है, ओके, उसमें कितनी बार? 36 बार पवित्र आत्मा के बारे में उल्लेख किया गया। ठीक है, ये आप लिख के ले लें, कल को अगर कोई टेस्ट होगा तो टेस्ट में भी आपको नंबर बढ़िया मिलेंगे, तो आपको अवार्ड भी मिलेगा। ठीक है, तो लिख के ले लो, जूम वाले भी लिख के ले लो। आप जूम में तो टेस्ट नहीं दे पाएंगे, आपको टेस्ट के लिए तो इधर ही आना पड़ेगा, लेकिन इनाम जो बढ़िया सा नंबर लेके आएगा उसके लिए इनाम भी मिलेगा। ओके, तो अगला जो टॉपिक को इंट्रोड्यूस करके मैं यहाँ समाप्त करूंगी वो है पवित्र आत्मा का। एक्चुअली ये वर्ड थोड़ा मुझे करेक्ट करना पड़ेगा, just don't put the points because there is no time. Actually इसको करेक्ट करूंगी मैं। ईश्वरत्व, ईश्वरत्व है वो मिल नहीं, मेरे को वो स्पेलिंग नहीं आ रहा था, ईश्वरता नहीं है, आ, ईश्वरत्व है, उसको मैं करेक्ट करूंगी अगली बार। है हाँ, आ रहा था जो भी है, मतलब the deity of the Holy Spirit, मतलब पवित्र आत्मा कैसे आ, कैसे जो पिता के अंदर जो है और पुत्र के अंदर जो गुण है, वही गुण जो है पवित्र आत्मा के अंदर है करके, उसको हम अगली बार जल्दी से देखेंगे। लेकिन एक बार ऐसे ही डाल देते हैं, पवित्र आत्मा सर्वव्यापी है, पवित्र आत्मा सर्वज्ञ है यानी सब सर्वज्ञानी है, पवित्र आत्मा सर्वशक्तिमान है, है ना, और पवित्र आत्मा क्या है, इटर्नल या शाश्वत है, और, और भी कई सारे। पवित्र आत्मा परमेश्वर है, परमेश्वर पुकारा जाता है पवित्र आत्मा को, और पिता और पुत्र के साथ बराबर है। इसको हम अगली बार जल्दी से हम इसको क-, क-, करेंगे। और भी कई सारे टॉपिक्स हैं जो हम एक एक करके लेंगे। आए मिलकर हम अपने आप को समर्पण करके हम प्रार्थना करेंगे। हालेलुया।